तो हम लोगों ने प्रिवेस फुलस में इनेट और एक्वाइड इम्मुनिटी को कम्प्लीट किया था और जो हमारा एक्वाइड इम्मुनिटी है उसके टाइप को कम्प्लीट किया था अब acquired immunity के बाद में आई हम लोगों ने innate immunity और acquired immunity दोनों immunity को complete कर लिया है उसके बाद में अब हम लोगों को देखना है थोड़ा सा response यह कोई अलग सा बहुत बड़ा topic नहीं है देखिए टू टाइप के response होते हैं एक है primary response और दूसरा है secondary response प्राइमरी और secondary response प्राइमरी और secondary response प्राइमरी रेस्पॉंस कहते हैं कि जब किसी particular pathogen का हमारे body पे जो first time attack होता है तो हमारा body उस particular antigen के against में जो response देता है that is the primary response secondary response जब same pathogen second time हमारे body पे attack करता है और उसके response में जो हमारा body यानि उस antigen के against में जो हमारा body response देता है and that is secondary response तो इस तरह से primary response और secondary response यह दो तरह के response को हमें देखना है तो प्राइमरी रेस्पॉंस आप याज रखेंगे first time attack of particular antigen on body and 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 our immune response to this antigen तो जो for time response होगा उस particular antigen के लिए हमारे immune response का that is the primary response अब देखिए secondary response सिंप्ली अगर कहें तो to second time second time second time response and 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 लाइन ओफ फर्स लाइन ओफ डिफेंज फर्स लाइन ओफ डिफेंज का मतलर हुआ कौन-कौन से तो जो आपने इनेटिव निटी में जो देखा था जैसे फीजिकल डिफेंज फीजिकल एंड तो वह किसमें इक्लूड होंगे तो वह फर्ट लाइन ओफ डिफेंज है उसी तरह लाइन ओफेंज डिफेंढ़ छाइन लाइन ओफेंड दिफेंड लाइन बिफेंज का रिफेंज दिफेंज्रेंट cellular barrier and cytokine barrier वो second line of defense और उसके बाद में third line of defense तो third line of defense में acquired immunity include होते हैं तो यह 3 line of defense बस नाम जाज रखना है कि कि किस line of defense में कौनसा immunity include होता है पहले इतनी तर्फ की बात को को कौन बोग समझ गए हैं अब इसी के बाद हम लोगो कोई start करना है कि यसके बाद हम लोग को स्टार्ट करना है तो वो ह्त्रार के रहे हम लोग एंटीजेण क्या होता है कि था हाँ ठाह dissolved और वे प्राथी आज ऐखें कि रहें देख если एंटीजिए यह इस्ट समझे हैं कि यह स्टार्ट करते हैं वो हैं दॉल चलिए यह हमारे वेडिंग हो गया कि क्या है कि क्या होता है कि एंटी जेंग का मतलब हुआ कि ऐसा कोई भी कॉम्पोनेंट या सब्स्टांस जो हमारे बॉर्डी में जा करके कि एंटी बॉर्डी के प्रोडक्शन को अस्टिमूलेट करता है यानि एंटी बॉर्डी का प्रोडक्शन करवाता है उस कॉम्पोनेंट को हम लोग एंटी जेंग कहते हैं तो सिंप्ली हम लोग इसको समझेंगे बात को कि एंटी जेंग का मतलब क्या हुआ तो एंटी जेंग when introduced into the body, antigen is a component when introduced into the body, अस्टिमुलेट, introduce into the body, अस्टिमुलेट, प्रोड़क्शन और एंटिबॉड़ी, तो ऐसा कोई भी कम्पोनेंट जो हमारे बॉड़ी में जा करके, एंटिबॉडी के प्रोड़क्शन तो बढ़ाता है या करवाता है उसकोन लोग एंटिजिन तक है, अगर इसका केमिकल नेचर क्या है, तो एंटिजिन, या तो पॉली सैकराइड, या फिर प्रोटीन नेचर का हो सकता है, या फिर वो निकलिक एसिग का हो सकता है, क्या-क्या, तो पॉली सैकराइड, प्रोटीन और निकलिक एसिग, ये तीन केमिकल नेचर हो सकते हैं, अब एंटिजिन में हम ल एक ग्रिक वर्ड है एंटी का मतलब होता है अंगेंश्ट एंड दूसरा वर्ड होता है जीनॉस का मतलब होता है वर्ड है कि है एक ग्रिक वर्ड है ईंडी मिन्स अंकेंश्ट एंड ईंड दूप इसी में हम लोगों को देखना है एंटि इसके structure का part है, तो उसको हम लोग कहते हैं antigenic determinants, एंटिजेनिक determinants में antigenic determinants का मतलब इसी को हम लोग कहते हैं epitop, यह अभी एक Greek word है, epitop, ep का मतलब हो गया upon and topos का मतलब हो गया place, okay, समझे आज को, तो epitop का मतलब क्या हो गया, epitop का definition हमारा क्या कहता है, epitop का मतलब हो गया, यह एक्चली antigen का component है, जो एक antigen के उपर एक से बहुत सारे epitop हो सकते हैं, it is a component of antigen, जोग के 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 इस तरह का एक Y-shape का हम लोग देखेंगे अभी आगी जाके एंटीबॉडी ठीक है ना वाइशेप का इस तरह का वाइशेप का हम लोग एंटीबॉडी देखेंगे तो यह जो वाइशेप का एंटीबॉडी है इस इच कि एंटीबॉडी इस एंटीबॉडी पर यह दो वाइशेप है इसके टू यहां पर यह टू यो एंटीगेंटिधॉडीकि आ सबीट होती है देटीज तू अठीगें बाइंडिग साइट और यह दो एंटीगेंट का की मिल्क इस आइए अन्नम च this एंटीजन के एपिटॉप से बाइंड करता है किससे एंटीजन के एपिटॉप से बाइंड करता है पर इस चीज को हम आपको नोट डाउन करें भी एंड या ऐसे एंटीजन के एंटीजन को निल एंटीजन के ऑंटीजन करता है विट बाइंड विट एपिक टॉप आफ एंटी तेंट ठीक है दूसरा पॉइंट इसी में देखो कि ये एक एंटी बाडी दो अलाग अलाग एंटी जेनके सेम एंटी टॉप से बाइंड कर सकता है दो अलाग अलाग एंटी जेनके सेम एंटी टॉप से यहां पे तंसुजन नहीं रखेंगे बाड़ को पहला बात हम आपको ये समझा रहे हैं कि एक एंटी बाडी के ऊपर दो बैंडिंग साइट है पहला बात आप यह समझ गहें और यहीं बैंडिंग साइट जो है वह याने कि यह यह ख़र बैंडिंग साइट है और सब्सक्राइट है इस यह दोनों समझेंग साइट यह एंटी जेन के साथ बाइंड किया आप समाल गया आपको तो हम कह रहे हैं इस में शुक्त की कि एक एंटी बॉड़ी पर दो बनेंडिंग है वो दो अलग अलग एंटी जेंगे सेंड़ी टोप से बाइंड कर सकता है अगर तो यह सेंड़ी अटीजन तो अलग अलग है सेंटर से बाइंग कर सकता है तो यही बात को हम आपको लिखाना चाहरे तो इसमें आप इस तरह से confusion नहीं रखें कि क्योंकि ज्यादा तर इसमें यह बात ही हम समझ नहीं पाते हैं कि एक्छोले बात है क्या okay, so and antibody can bind with थो इसमें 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 और सिम्टबिट अपक्राइं कि अपक्ट। इसमें तो इसमें आपक्राइं क्योंकि एफितों चाहरे तो उच्छों एथितों तो आइडेंटिकल इपीट ओफ और डिफ्रेंट एंटिजें तमझ यह बात को यानि कि अगर इस तरह से हम एक एंटिजें को बनाए या एक एंटिजें को बनाए या एक एंटिजें हुआ और और इस एंटिजें के ऊपर यहां पर जो बाइंड करता है एंटिजें के साथ यह जो पार्ट हो गया एक एंटिजें के ऊपर यह एंटिजें है और एक एंटिजें के ऊपर बहुत सारे इपिटोफ है पहले बार हम समझे एंटिजें को नाम है एंटिजेंग डिटर्मिन अब इंटिजेन और च्छी फोड़पा एक क्षळ तीयस के ऴात इंटिजेन एक सिव्ट फड़े precisalt डूम्तिं एक होता है कम क्योंच दूसरा होता है कि ईंट कंप्लीट के सिर्धर सुर्धर टना करेंगा एंटी बोडी का प्रोटेशन करवाने में और दूसरा डिफ्रेंट टाइप के यहां पर देखिए तो एक को बोलेंगे हम लोग कॉम्प्लीट एंटीजेन और दूसरे को बोलेंगे हम लोग कि लोग इंटीजेन कॉम्प्ली एंटीजेन और इंटीजेन और दूसरे कॉंप्ली एंटीजेन मतला झर मैद जन एक एक इस उदिर नदिए कार्फ pega val मौं है तर्क घर एक थे को आक एक भूजर्ट ॠ L झरक एक एक दिर जूर्ट एक इस लगिए जिस्सक्वानीना एक अचिए का चामार नदिए is capable to stimulate immune response for antibody production or in complete antigene it is not capable to stimulate for antibody antibody production by themselves it is not capable of being able to do so antibody production is not capable of being able to do so in complete it is not capable of being able to do so it is not capable of being able to do so it is not capable of being able to do so this couple of partial antigen they are incapable in capable they are in capable to stimulate कि आतिन के उoplक न्यवाद श्युखर फिज़ जैस और था दिल इंप रदे बाल ज दीबोड़ फिम्हून रदर बड़़्डि य झर।ब्लिकिक अफित बिप मजधी यव गव दो पेदिए बिए और ओ कुट्ध सिर्ड मौलिक्यूल एंटिवाडी वाई वीसे तो इसी चीज़ को हम लोग क्या कहते हैं इसी चीज़ को हम लोग हैपनेस करते हैं अब एक होता है सेल्फ एंटिजेन जो एंटिजेन हमारे खुर्चे बाडी के सेल पर होते हैं उसी को हम लोग कहते हैं अटो एंटिजेन या फिर सेलफ अंटिजेन और जो बाहर के एंटिजेन है उसको हम लोग non-self-antigen का सकते हैं जैसे जो foreign molecule हम लोग बाल पाल जो अनुट देख रहता हैं एख यही हम लोग समझ गें सेल्फ एंटिजेन एक निवा कि ब्लाड ग्रूप पर हीं ऊँगे ब्लेट ग्रूप एपर एंटिंग ब्लाड डूप ब्लाड ग्रूप बीप दी तो यह सब जो एंटी जन हो हमारे बोडी के खुद का एंटी जन है है कि इसको और लोग क्या हैं फिर एंटी जेन ओं के वह body-on-cell, antigen-on-body-on-cell, called self-antigen, called auto-antigen, or self-antigen, and foreign molecules or antigen is non-cell, antigen, तो उसको उन्लोग क्या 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 है? एक होचा है, होता है, H-antigen. एक है, H-antigen का मतलग हुआ, कि it is the precursor of A and B antigen on RBC of blood grouping. तो जो RBC के उपर जो आप जैते हों, जो blood grouping में आपको पढ़े होंगे आप लोग, तो वो यही H-antigen है. it is the precursor of antigen A and antigen B on RBC. तो जो blood grouping के लिए जो देखते हैं, तो वो उसके उपर जो A antigen, यानि A blood group अले पर A और B वाले पर B जो आता है, यानि वो सब क्या है, तो A antigen से आता है. एक होता है, Bombay group या O group आप जानते नहीं होंगे, उसके बारे में आइज हो, आप फॉस्ट टाइम जानते होंगे, तो जब blood के उपर A और B दोनों antigen absent हैं, और उसके उपर एक अलग तरह का antigen, यानि anti-A और anti-B antigen present होता है, तो वैसे blood group को हम लोग कहते हैं, Bombay group या फिर Bende ने इसको बताया था सबसे पहले इसके बारे में, तो उसको कहते हैं, हम लोग O blood group या फिर Bombay group, और उसकी खासियत यह है कि वो किसी भी O blood group वाले या Bombay blood group वाले, सिर्फ Bombay blood group वाले से ही blood ले सकते हैं, किसी दूसरे से नहीं ले सकते हैं, Bombay blood group, Bombay group, Antigen A and B is accent, and Antigene A and Antigene Antigen Antigen इज प्रेजेंट कोर्ड ओ और और बांबे ग्रूप उसी को हम लोग क्या कहते हैं बांबे ग्रूप कहते हैं तो यह जो अलग अलग थोड़ी सी जो बाते हैं वो पंपलिट होगे दो जो हम लोग को इतना जानना है अब आगे फोइंट टोपिफ हम लोग को देखना है एंटी ग्रेंटिंग से ना अब अबर हम उठान एंटी जेंग प्रेजेंटिंग सेज एडि क्या है हमारा एंटीजेन रेजंटिंसेल एपी सी एस एंटीजेन रेजंटिंसेल का मतलब क्या हुआ कि ऐसे सेल जो फॉरेंग मॉल्टिजेन को इंगल्फ करके एस्मॉल पीस में पी सेल के लिए रिप्रेजेंट करते हैं उसको वैसे सेल को हम लोग कहते हैं एंटीजें प्रेजेंटिंग सेल यानि जो एंटीजें है उसको नुटलाइज करने के लिए यानि हमारा थी लिंफोसाइट मारने का काम करता है या थी साइटोटॉप्टिक चीज सेल पढ़ाये केमिकल से काम से घंड़ने काम करेगा या वह से जो काम करते हैं कि उसी को कहते हैं हम लोग एंटीजेन प्रेजेंटिंग सेल आपको यह बात च्छी दिहान में रखनी है आए जानते हैं हम लोग क्या होता है एंटीजेन प्रेजेंटिंग सेल के बारे में देखिए आपको यह जो टॉपिक है यह बहुत मतलब इमुनिटी टॉपिक ही जो है बहुत अच्छे से समझने पूरा का पूरा पूरा पार्ट है तो इसको रिवीजन करते चलें और जब तक पीछे कि चीज़े रिवीजन नहीं होगी ता आपको कन्फूजन बढ़ते चला जाएगा यह चैप्टल बहुत यानि कि डीजिस का पार्ट अलग है और यह इमूनिटी का पार्ट अलग है तो विवीजन कि तूमी inexpensive जाएग टीजन कि चैकम होट जाैं आपको यह बाबी चैपकधर गरिएजरन क को खे चैक alotetièg तक मार का ओंदी तकि लापन के लाब का किसे लाग मतेपक बपको यह तक है ताटियूत सर्फ violet पयर खेवीजर सम के खेवा एंद्ण में डत्यूत याद मे Fragment to T-cell और T-cell को Fragment की रूप में प्रेजंट करेगा and present Fragment to T-cell called APC तो आप जानते हो मैक्रोफास के बारे में आपको पढ़ा चुके हैं मैक्रोफास जब हमारा Blood Estring में है तो Monocyte के फॉर्म है और Tissue के फ्लूड में है यानि Tissue के अंदर में है तो वह मैक्रोफास के फॉर्म में है तो एक Monocyte और दुस्वा मैक्रोफास Monocyte यह भी बास आप बोल सकते हैं तो मैक्रोफास जो है वह एक में एंटिगें प्रेजंटिंग सेल में से एक है मैक्रोफास का प्रडिकेल आपको करा चुके हैं यह इंगल्फ करेगा किसी एंटिगें को और उसके बाद उसको रिप्रेजंट करवाएगा टी सेल के पास एक स्ट्राइगमें प्रेजंटिंगें तो यह इंगल्फ वाइड पिशू है इस और उसके बास सेकेंड में देखिए यह हैं डेंट्राइटिक सेल ठीक और कीसरा जो पार्ट कले इसको नों कम्प्लिट करते हैं कौंसा तो जो है वह वह डेंट्राइटिक सेल इसन अदेट्राइटिक सेल जो है वा एंटीजन को ट्राइट करता है एंटीजन को ट्रैप करका है कि यह होता काम करेगा अर it is non-phagocytec-c it trapping and presenting sale for t-cell it is founding s-link link node thymus में और हैस्टील में प्रेजेंट हुआ जिसरा पार्ट आईए तीसरा जो सेल है वह है विसी इसे पहले दिया आपको पता चुके थैं कि वी सेल के उसका जो मेंब्रेल है वी सेल के उसके उपर एंटीबॉडी होते हैं इसे इमिनग्लोगलीम भी कहते हैं जो एंटीड का जो इम्मुन व्मुन व्मुन उभ्मुन उभ्मुन एंभ्मुन व्मुन को प्रच 2 तिक्स लिट्व मुन व्मुन ऑन में लख्मुन ट्रिय हो। of DSo3 which is receptor for Antigen and work as Antigen तो जो यह जो रिसेप्टर का नेचर होता है सारे भी सेल में एक ही जैसा होता है तो जो जआ है कि असर में आप्यsz है सिरे अचर फबिटीज अच्छर भी सेल में लिचणैची जैसा में invite ओचर का ऐसंगा है यानि प्रेजंटिंग से रूप में में रूप से सबसे ज़्या काम कौन करता है तो मैक्नोफाज और डेंडराइटिक सेल करता है कि यहां पर दे देंगे पॉइंट मैक्नोफाज कि एंड डेंडराइटिक सेल मैक्नोफाज एंड डेंडराइटिक सेल में लिवर्क फॉर एपिस्टिक एंडराइटिक सेल इस तरह से यह जो बाते हुए वह है एंटिजेन प्रेजेंटिंग सेल के लिए है मतलब जो बी सेल है एक बी सेल सिर्फ यह जो भी बी सेल है वह सिर्फ एक ही एंडिजेन से पाइंड कर सकता है तो भी पाइंड लिख लेती है एंड यह बी सेल इच ब्यास बी लिग कर ना है कि अगल आ और घी ली ली इच B-Cell can bind with only one antigen तो antigen के बारे में हम लोगे पूरी बाते को देख ली अब next point हम लोगों को स्टार्ट करना है क्या तो वो हम लोगों को स्टार्ट करना है antibody के बारे में कि यहां तक यह बाते हो गई तब हम लोग इस्टार्ट करने वाले ही क्या अब हम लोग इस्टार्ट करेंगे एंटी बॉड़ी हम लोग अब देखेंगे एंटी जेन हो गया था तो एंटी बॉड़ी के बारे में आए हमारा हेडिंग हो गया एंटी बॉड़ी यही एक ग्रीक वर्ड है जैसे एंटी जेन एक ग्रीक वर्ड था तो एंटी मतलब एंगेश्ट और बॉड़ी में बॉड़ी एंटी जे बॉड़ी जो है वाएक तरका इटी जे इम्मुन ग्लोग ली जे ए लिकशी है इमयुन ग्लोगलीम एमनग्म्लोगयी मतलब बताते हैं तो इसको सौर्ट में लिखते हैं है आईपी देखो यहाँ जो टर्म है इम्मुन म्केयाओ इम्म्म्सिस्टम में एंड ग्लोगलीन का मतलब linUS का जया बहुता तो इम्यून सिस्टम में जो प्रोटीन पैथोजेन को न्यूटरलाइज करने का काम करता है उसको कहते हैं इम्यूनोग्लोबिली क्लियर बाद तो तो एंटीबोडी है क्या तो एंटीबोडी प्रोड्यूसिंग बोडी इन दर रिस्पॉंस ओफ इन दर रिस्पॉंस ओफ एंटीजेन और फॉरेन मॉलेकूल जो भी कोई फॉरेन मॉलेकूल या एंटीजेन के वजह से हमारे बोडी की अंदर जो एक तरह का प्रोटीन जिसे इम्मिनोग्लोबलीन क्या सकते हैं हम लोग जो बनता है उसी को हम लोग कहते हैं एंटीबोडी तो इसी लिए हम लोग क्या सकते हैं एंटीबोडी जाब इम्मिनोगलोबली एम्मिनोगलोबली बट आल इम्युनो ग्लोबलीन आर नौट एंटीबोडी तो सभी एंटीबोडी जो है वाइंटीबोडी नहीं है ठीक है ला एंटीबोडी तो बनता को इसके कोंग किसे हैं एंटीबोडी को भी स्वाट में एवी से काम खिलाते हैं लिख्यें तो एंटीबोडी प्रोड्यूस बाई लिख्यें ओले फिलीनफोसाइट एंट प्लाज्मा से बनेगा और बी लिंफोसाइट जो है वहीं डिवाइड करके डिफिन्शेट हो के प्लाज्मा से बनाता है जिसे बी प्लाज्मा से कहते हैं यह आपको हम बता चुके हैं कि एक मैच्च्वड एक प्लाज्मा सेल प्रोड्यूस टू थाउजेंड मॉलेक्यूल ओफ एंटीबोडी पर सेकंड एक प्लाज्मा सेल अगर मैच्यूर प्लाज्मा सेल है तो वह लगवाग 2000 मॉलेक्यूल क्या बनाएगा एंटीबोडी को प्रोड़क्शन करेगा अब आएए इसमें इस्ट्रक्चर के बारे में देखते हैं गलिए मिए अगोराश्मा इसका घृक्सर कैसा रेता है और चल्यें थ्टुड़क्र चोटाइर सख्या बनाते हैं नहीं तो अगर आपका हो गया तो थुड़ा बड़ा structure नहीं तक जब भीए हाँ हो गया था थी आज यहाँ हाँ के बाते लिख लिख Came तो उसके बाइगे की बंक श्ब्व अगे आपका आपका लखे देखंगे देख़े हैं हाँ हाँ हा ए कि देखिए फटा फटा फटे स्टक्चर आएगे देखेंगे हम लोग यह वाई से का स्टक्चर बनता है इसका कि इस वाई से के स्टक्चर में इसमें दो रिजन आते हैं एक होता है वेरियेबल रिजन और दूसरा होता है इसमें कॉंस्टेंट रिजन वैरियेबल रिजन को हम आपको लिखाएंगे तो आप भिखान देगे इसको लिखते चलेंगे ठीक कि बहुत हार एंफास्ट स्ट्रक्चर नहीं है सिंपल सा इस्ट्रक्चर है आप एक पर बनाके या दो पर प्रक्टिस करके आसानी से याद रख सकते हैं कि हो गया उसी तरह से इधर के टूस्ट्रक्ड़ आया अंजयां से करके तो इसरा आप रख rozp झाल इस तरह यही डाई सल्फाइड बॉंड से अटैच होगा आप मेरे साथ का डाइग्राम को बना सकते हैं यह हो गया इधर यह जो पॉइंट है यहां पर होता है इन एज त्री यहां पर ही होगा इन एज त्री प्लस लगा सकते हैं इसी तरह यहां पर सी डवल ओ माइनस का सी डवल ओइश लिख सकते हैं यहां पर ली एन एस त्री प्लस और एन एस त्री प्लस यह जो पॉइंट पर हो गए हैं अब इसमें यह जो रीजन है यहां तक इसको हम लोग थोड़ा इस तरह से क्रॉस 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 कर दिये डिफ्रेंसियेट करने के लिए ताकि आसानी से पता चले यह क्या होता है लाइट रीजन क्या होता है ठीक है ना वैरियेवल रीजन आजिको समझने के लिए हम लोगों ने इसको इस तरह से क्रॉस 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 किया है यह हो लिया ठीक चलिए अब इसके पार्ट को हम लोग नाम देते हैं इस रिजन को हम लोग यह फ्लैजीवर रिजन है इसको कहते हैं यह फ्लैजीवर होता है इसलिए इस रिजन का नाम है हींज रिजन क्या नाम हो गया तो यह हो गया हिंज रिजन ठीक है यह हो गया कॉंस्टेंट चैन कॉंस्टेंट पहले यह देखिए यह जो बड़ा वाला है इसको कहते हैं हम लोग हैवी चैन यह जो फोटा वाला है इसको कहते हैं लाइट चैन तो दो यहां पर हैवी चैन और दो लाइट चैन होते हैं तो दिस इस दा यह हो गया हैवी चैन और दिस इस लाइट चैन यह हो गया वैरियेबल रीजन ठीक है वैरियेबल रीजन ओप हैवी चैन उसी तरह यह हो गया वैरियेबल रीजन ओफ लाइट चैन तो यह हो जाएगा वैरियेबल रीजन ओफ लाइट चैन तो यह हो जाएगा वैरियेबल रीजन ओफ लाइट चैन यह वाइट पार जहां गुलू गुलू नहीं किया है टीके न, ग्लू मर्कल से हमने अंडर लाइन नहीं किया है, जैसे यहां तक का यह region, क्या हो गया, इधर वादा पार्ट यह हो गया, variable region of light chain, और यह वादा पार्ट जो है वा, constant region of light chain, तो दोनों चैन के, दो चैन है पहले, heavy chain और light chain, और दोनों चैन में, दो रीजन है, एक variable region है दूसरा constant region है, तो यहां तक के बात को समझें, और यह देखिए, this is the disulfide bond, यह क्या है, disulfide bond है, disulfide bond है, disulfide bond दोनों heavy chain और light chain को bind करके, रखने का काम करता है, ठीक, तो आज structure में कौन कौन सा पार्ट, तो फर्स पार्ट देखेंगे, इस structure का, heavy and light chain, दो पार्ट है, एक heavy and light chain है, heavy and light chain, तो antibody जो है, वो 4 peptide chain से बना हुआ है, जिसमें, दो heavy chain है और दो light chain है, इसको लिखेंगे, antibody को हम बोले थे हैं, कि A भी से लिख सकते हैं, antibody is made up of 4 peptide chain, 2 heavy chain and 2 light chain, इसी लिए इसको रिप्रेजेंट करते हैं, कैसे, है, S2, L2, यानि दो hydrogen और दो light chain, S2, L2 से रिप्रेजेंट कर देते हैं, अब यहाँ पर यह जो site बना हुआ है, इस तरह से अंदर की यो धसा हुआ, इस site को हम लोग कहते हैं, antigen binding site, कौन से site को, तो इस site को हम लोग कहते हैं, antigen binding site, यानि यही पर आकर के ep top जो है, वह bind करता है, कहने का मतलब आप समझ गये, ep top जो है वह बता चुके हैं आपको, यही पर ep top इधर और इधर, तो यहाना पर आईए देखिए, यानि किसी भी antigen का ep top होगा, इसी y-save के, हम पहले ही बताया थे कि antibody में, antibody एक y-save का structure है, जिसके उपर दो antigen binding site होते हैं, तो यही दो antigen, एक इधर और एधर antigen binding site है, तो यह आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, तो दो two region, इसमें constant और two region variable है, तो दूसरा पाथ हम दो देखेंगे, constant and variable, constant and variable region, two constant and two, two region on antibody, body, that is constant and variable, variable region on both, heavy chain and light chain, तो दोनों chain के यह दो region हैं, एक constant region और दूसरा variable region है, variable region का मतलब जिस तरह का antigen होगा, उसके size के according आपने size को घटा बढ़ा सकता है, इसलिए इसको करता है variable region, यानि देखा कि EP top का size बढ़ा है तो यह अपने size को बढ़ा कर लिया, देखा कि size छोटा है तो यह दोनों मिलके आपस में और में दीका कि size को छोटा कर लिये, तो इसलिए क्या हो गया एक variable region और दूसरा हो गया constant region, यह size नहीं छोटा होगा, यह constant है, उसी तरह इसका यह part constant है, बस variable region जहां पे blue marker से मैंने highlight किया है, वही region जो है variable region है, तो इस तरह से इसमें दो region है, एक constant region और दूसरा variable region है, अब तीसरा part देखेंगे, antigen binding site, ठीक है, अगर diagram यह हो गया, चलिए देखेंगे हम दो, antigen का जो binding site है, यानि कि जो disulfide और ginger region है, या फिर antigen binding site है, यह दो अलग पार्ट हो गये है, इस क्रॉक्चर के बच्चे दुगए है, तो antigen binding site, antigen binding site, एक fast region होता है, तो identical fast region present on the, यानि, the Y-shape antibody है तू आइडेंटिकल तू आइडेंटिकल तू आइडेंटिकल फ्राग्मेंट ऑफ एंटिबोडी बाइडिक इसी परों क्या लिखते हैं आइडेंटिकल फ्राग्मेंट ऑफ एंटिबोडी बाइंडिंग क्यानी फैड वेर एपी टो या एंटिजेंट तू बाइंटिजेंट जहां पर आकर के इंटिजेंट जो है वा बाइंट करेगा ठीक है उसके बाद में है लाट यह थर्ड अस्टक्टर का थर्ड पार्ट और यह फोर्त यानी एक हो गया इस हड़ना इसाटिजर तुब्सितन वर्ड रडियंट यह थेशनफेशल गर banget तक रेंट तक रेंट्स,वा नि स्वारे क्या एंटिज़न,ट्स वस्थीत एंटिजर खार विक्ला का राट जो आजोस्ड स्टर्शाण् की यालिए Anfang आँ है आप ड LT इंघ्घें अ Give ला केटली अए लाम है जए लाम केट लिक लाम लेज अन वी यह उप सा है लाम स्टेंट आंप सावग ले लार में ए यह लेखंग नीज अब डा के लिघए जए depends लेकर कित लाक लोग अब ले में सहबसा है कि यहां कि दिए पार्टी हिए ऑन गार्टी यह फिर का रहा है तो वाइशेप के आग पाद यहां पे वरियेबल घ्ले उसके बाद है तो थोड़ी फ्लाग्जिविलिटी रहेगी तभी तो वैरियेवल आएगा न इसमें अगर फिक्स हो जाएगा तो वैरियेविलिटी नहीं आपाएगी न तो उसी फ्लाग्जिवल पार्ट को जहां पर यह मोड आया है उसी को कहते हैं हम लोग हींग ज़िए हैं अब आकर के यह सिसज़े देखते हैं कि यह तौझ में है तो कि तदा रहा है किसने चिंदेप वाम ड्रेकर की बंडुरा जोनदा यह क्छ वार अप्शा सट उड़्ट नहीं लोग को देखना है एक होता है आई जी जी आई जी ए आई जी डी आई जी गी और आई जी एम ये फाइट आइप स्केंट की बोड़ी को हम लोगों को जानना है ठीक सबसे पाहले लिखेंगे हम लोग को आई जी का मतलब इम्मिन ख्रोफ लिंट इनद में अगमोंस्ट एंटखेंट क्योंकि यह लगवाग 80% होता है और यह इन होता है किसे बैकरिया से वाइरस से ठीक है और यह एक लाता ऐसा है जो प्लासेंटा को क्रॉस कर सकता है तो इटीज लिख्या हो गया मोस्ट अबंडेंट हो गया क्यों यह अबाउट एट्टी परसेंट ओफ तोटल आइदी तोटल आइदी का ठतना परसेंट है या टोटल आइदी का या आभाउट एटी परसेंट है उसके बार इसमें क्या बता रहे हैं आपको यह एक मात्रिक लौता ऐसा है जो प्लासेंटा को cross कर सकता है यानि from mother to fetus transfer होने वाला antibody यही है जो पहले भी हम दो होने discuss किया था तो इस चीज़ को है इसपेल नहीं तो प्रॉस ट्रॉस क्लाफ्श्टा को मदध भी तो फिटश ऑके इसकी बार यह कहां होता है तहीं है प्रेजेंटीन, ब्लॉर्ड, लीम्स, ब्लॉर्ड लीम्स और इंटेस्टाइटन में और यह हमें प्रोटेक्शन देता है किसके हैं इसमें बैक्रिया और वायरस के हैं इसमें प्रोटेक्शन एंगेंस्ट बैक्टेरिया और वायरस, ठीक है, तो इतने सारे यह सब इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वह हमें याद रखना है इसमें शोटेटन के पारे हैं अब आज याने इम्मीनग्लोब लीम्ट और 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 यह प्रोटेक्शन एक होगता है कि इस सेकेंड मोस्ट अबंडेंट कि आईजी में मतलब आईजी है इम्मिनोग्लोबलीन है कितना है कि अबाउट तेंट तू फिप्टीन परसेंट ऑफ कि टोटल एंटीबोडी का लगवा कितना तो दस से पंद्रा परसेंट हाँ यह होता कहा कहा है तो यह अबाव हमारे पसेने मां भी होता हैं एमारे आशु में भी होता एक सबसे इंप३रेम में भी होता है यह और सो से इंक great fire तो यह बाक उफरा इसमें आपको ध्यां ड़करना है तो कहां कॉणडी व्वार honeymoon कि और Wir कि आख़ल वी और या Εज्याणत आग ह। टैनल, सेक्रेशन, सलाइभा, कोलेस्ट्रूम का मतलब बार बार कल भी आम बताये थे आपको क्योंकि यह important है question पूछता है इससे first mother milk ओके यह जो होता है यह जो तो है वो थोड़ा J-Safe का होता है क्यों ऐसा दिखाते हैं कि इसका च्छटा सा कंपोनेंट होता है कि यानी है कि विटीज है कि यह से ऐसा क्यों देखिए एक छोटा साइस का पक्चल हम लोग बना के देख लेंगे हुम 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 यह हो गया यह J-Safe का इस तरह से यह जो आरू है इस दा जे चैंग इसको मिटा रहे हैं तो यह हो गया इसका जे चैंग तो जे चैंग कहने का मतलब इसका यह हुआ और यह जो हुआ सेग्रेटरी कॉंपोनेंट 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 मांस्ट सेल में और बैसोफिल से जो हिस्टामीन का सेक्रेशन होता है उसमें प्रेजेंट होता है तो इस माश सेल और सेल और सेण प्रेशन ऑस्टामट इस्टामेन और सेटैशन होता है या उसमें प्रेजेंट होता है हिस्टामिन का सेक्रेशन या जो भी होता है और यह एलर्जी में जो है वह एलर्जी एंड हाइपर संसिटी में काम आता है तो इट इन्वाल्ब इन एलर्जी एंड हाइपर संस्टेटिविटी और यह लगजा इतना तो 0.2 परसेंट और टोटल आईगी उसके बाद में आईगी इमिनोग्लोबुलीम डी इमिनोग्लोबुलीम डी जो भी सेल के रूप और आज रेसेप्टर के रूप में वांड ओन वी सेल सर्फेस एज कि एंटीजेन रेसेप्टर के वांड वी सेल सर्फेस एज एंटीजेन रेसेप्टर इस इतना होता है लगभग 0.1 परसेंट और टोटल इमिनोग्लोबुलीम अब एक मुस्ट इंपोर्टेंट राया कुंसा है लास्ट हमारा शिफ्ट टाइप इम इसको पेंटा मेरी भी बोलते हैं क्योंकि यह पेंटा मेरी किसका दिया के स्टक्चर आपको बनाविकर दिखाएंगे तो यह कहां होगा तो फांड इन लीम्स औ आजमास से और ओल्डेस इमिनोग्लोबुलीम में से भी एक है तो यह क्या है फांड इन लीम्स और रिटेज पर्स्ट कि अग्याएंड था आज सेंड प्लाजम सेते तासी इस हैं अब्लडेस आख यए इन इमिनोग्लोबुलीम हैं वर्लेस इमिनोग्लोबुलीम में नहीं तो यह पितना होता है तो यह इपल्स हैपला इजदा फ़ीड प्ला श्णंग्रशी को मेरां है मैं म्याओ तो इस ट्य लगभग 5% तक यह रहेगा, हाँ, लगभग 5% तक चीजबाओ, 5% of total ID, ओके, एंड, साथी साथ, यह क्या है, तो यह लगभग 5 अमेरिक फॉन का होता है, और एक इंपोर्टन चीज, इंपोर्टन, इंपोर्टन, और एक वोर्टन, उतक है, हमुए निए मेर मों पॉन का है, सबस्क्षध जया जए औरी गशान चीज़ा. कि इस पेंटामेरिक फॉर्म यह क्यों ऐसा क्योंकि यह लार्जेस्ट होता है इस लार्जेस्ट इम्मुनो ग्लोगली और कि इस पेंटामेरिक फॉर्म का होगा क्यों पेंटामेरिक जैसे यहां प्रेक्टर देखें हैं तो इसका इस तरह से हैं देखिए दिखाते हैं आपको यानि पांच इस तरह का बना दीजिए वाई पांच अजिए बना आपको आइस्ट प्रेक्टर ए्सित्वार्श मैं पांच झाल ग्लोग वाईटां के हैं बना मार्चार आपको कि दूता हैं पांच एस उन्दीए दो हमें लागको बना दो पूना आपको झाल झाल तो यहां पेंटामेरिक फॉर्म इस तरह का इस च्रुक्चर जो है यहां इसका है आई जी एम का है और इसमें यहां जे चांग है तो इस तरह से यहां पेंटामेरिक फॉर्म है जो किसी भी तरह से प्लासेंटा प्रॉस्ट नहीं कर सकता है तो इस तरह से हम लोगों ने आदाज सत्रुक्त टरह को क्लेटा गली है oluşचांग को क्लेटा गली हां रहांaci गली हूं Sun Además